चलिए तो आज इस वीडियो में हम लोग रासायनिक बलगतिकी के वेग व्यंजक और वेग स्थिरांक के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसे जो पिछला वीडियो हम लोगों ने किया था, पिछला वीडियो में हम लोगों ने ये किया था कि अभिक्रिया दर जो होता है, अभिक्रिया दर कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग वेग व्यंजक और वेग स्थिरांक के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे वेग व्यंजक, वेग व्यंजक को हम लोग वेग नियम या वेग समीकरण के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए जानते हैं जो वेग व्यंजक है या वेग नियम है या वेग समीकरण है, ये क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए, रासायनिक परिवर्तन की दर या वेग, दर या वेग, दर कहिए या वेग कहिए, बात एक ही है। तो रासायनिक परिवर्तन की दर या वेग अभिकारकों के, अभिकारकों के सक्रिय सांद्रण के, सक्रिय सांद्रण के सीधे समानुपाती होता है। सक्रिय मतलब होता है एक्टिव, जो अभिक्रिया करने के लिए जो अभिक्रिया करता है वह सांद्रण, वह सांद्रण जो होता है रासायनिक परिवर्तन की दर के क्या हो जाता है, सीधा समानुपाती हो जाता है, सीधा समानुपाती हो जाता है। जैसे यहाँ पर देखिए एक अभिक्रिया को लेकर के हम लोग समझते हैं। जैसे यहाँ पे, यहाँ पे ए, ए, ए ऑफ ए है, बी ऑफ बी है, सी ऑफ सी है और यहाँ पे डी ऑफ डी है। जो यहाँ पे small A B C D दिया गया है यह स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक है। ये छोटा वाला जो ए बी है इसको हम लोग स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक कहते हैं। स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक का मतलब होता है जो बैलेंस्ड करने के लिए हम लोग जो संख्या को लिखते हैं। जैसे यहाँ पे हो गया टू ए हो गया प्लस थ्री बी हो गया, तो यही दो या तीन जो होता है इसी चीज़ को हम लोग स्टोइकियोमेट्रिक कहते हैं। तो यहाँ पे ए ऑफ ए है, तो यहाँ पे ए और बी हमारा अभिकारक है। तो वेग व्यंजक जो है, वेग व्यंजक में क्या कहा जा रहा है, रासायनिक परिवर्तन की दर, अर्थात जो दर होता है वह दर अभिकारक के सांद्रण के सीधे समानुपाती होता है। इसमें हमको उत्पाद से कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसमें उत्पाद के सांद्रण के समानुपाती नहीं होता है, इसमें हमको अभिकारक को देखना है। तो यहाँ पर जो है इसमें दर जो होगा किसके समानुपाती होगा, ए और बी के समानुपाती होता है। दर हमारा किसके समानुपाती होगा, ए और बी, ए और बी के समानुपाती होगा क्योंकि ए और बी हमारा अभिकारक है। तो यहाँ पर देखिए वेग बराबर या दर बराबर क्या हो जाएगा हमारा, वेग समानुपाती ए बी, अर्थात अभिकारक के क्या होता है, अभिकारक के सांद्रण के समानुपाती होता है। और एम और एन जो है यहाँ पे एम और एन देख रहे हैं, ये एम और एन ए और बी के समान होता है, अर्थात जो स्टोइकियोमेट्रिक होता है उसी को हम लोग पावर में लिखते हैं।
उसी को हम लोग क्या करेंगे, पावर में लिखते हैं। अब यहाँ पे इसे हम लोग इस रूप में भी लिखते हैं, वेग समानुपाती ए और बी था अर्थात अभिकारक था। तो हम लोग को पता है मैथमेटिकली में क्या होता है, जब समानुपाती हटाते हैं तो वहाँ पे एक कांस्टेंट, एक स्थिरांक लगाते हैं। तो यहाँ पे जब हम लोग समानुपाती हटाते हैं तो इसमें हम लोग एक स्थिरांक लगाते हैं के। तो अब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, वेग बराबर के इंटू ए के पावर एम और बी के पावर एन। अब यहाँ पे इसको आगे या ऐसे भी लिख सकते हैं, वेग, वेग को हम लोग किस रूप में प्रदर्शित करते हैं, यहाँ पर जो वेग है वह किस चीज़ के लिए, अभिकारक के लिए वेग है। तो अभिकारक में हम लोग माइनस लगा करके वेग या दर को लिखते हैं, ये चीज़ हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे अभिकारक है तो अभिकारक के लिए माइनस लगाएंगे और आर होता है reactant minus D R by D T, minus D R by D T बराबर के ए के पावर एन और बी के पावर एन के रूप में इसे हम लोग लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए जहाँ के है तो के हमारा वेग स्थिरांक कहलाता है, के हमारा क्या कहलाएगा, वेग स्थिरांक कहलाएगा। और यहाँ पर माइनस डी आर बाई जो डी टी है वह अभिक्रिया वेग है, वह हमारा अभिक्रिया वेग है। और सबसे ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है, इस चीज़ को देखेंगे, सबसे ध्यान देने वाली बात है यहाँ पे एम तथा एन, अर्थात जो पावर में ये एम और एन है, जो पावर में दिया गया है एम और एन, वह ए तथा बी के मान के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अर्थात यहाँ पर ए और बी है, इसके मान के बराबर एम तथा एन हो भी सकता है और नहीं भी होता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात है, इसको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर जो अभिकारक के जो पावर में एम और एन है वह उसके स्टोइकियोमेट्री के बराबर हो भी सकता है और उसके स्टोइकियोमेट्री के बराबर नहीं भी हो सकता है। तो ये बात आप लोग को ध्यान रखना है कि जो पावर में एम और एन आया है अभिक्रिया वेग में, अभिक्रिया वेग में, तो वह एम और एन उस अभिक्रिया में, उस अभिक्रिया में स्टोइकियोमेट्री के बराबर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो इस फाइनली यहाँ पे इस चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, इसी चीज़ को हम लोग कहते हैं अभिक्रिया वेग। यहाँ पे जो है इसको हम लोग अभिक्रिया वेग है तो इसको हम लोग कहते हैं वेग व्यंजक या वेग नियम या वेग समीकरण, इसी को कहते हैं। अब यहाँ पे आगे एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर देखिए एक हम एग्जाम्पल लेकर के इसका वेग व्यंजक निकालेंगे या दर निकालेंगे, वेग दर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे अभिक्रिया है two N O two plus F two और two N O two F. तो यहाँ पे अगर वेग व्यंजक हम निकालते हैं तो वेग व्यंजक, वेग व्यंजक में जो वेग व्यंजक होता है वो किसके बराबर होता है, अभिक्रिया के दर के समानुपाती होता है अभिकारक के।
अभिक्रिया दर समानुपाती होता है अभिकारक के। तो यहाँ पे हमारा अभिकारक कौन है, एन ओ टू और प्लस एफ टू हमारा अभिकारक है। तो दर, दर समानुपाती लगाएंगे तो समानुपाती न लगा के डायरेक्ट यहाँ पे हम के लगा कर लिख दिए हैं। तो दर बराबर के इंटू एन ओ टू हो जाएगा, एन ओ टू, और यहाँ पे एन ओ टू का स्टोइकियोमेट्रिक कितना है, दो है। यहाँ पे एन ओ टू का स्टोइकियोमेट्रिक यहाँ पे दो है, तो इसके पावर में हो जाएगा दो, इसके पावर में हो जाएगा दो। अब उसके बाद यहाँ पे अभिकारक में एफ टू भी है, यहाँ पे एफ टू भी है अभिकारक में, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा एफ टू हो जाएगा। एफ टू का कोई स्टोइकियोमेट्रिक नहीं है तो स्टोइकियोमेट्रिक उसका एक ही होगा, तो पावर में एक लिखे या ना लिखे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इस तरीके से हम किसी भी अभिक्रिया का वेग व्यंजक लिख सकते हैं। तो वेग व्यंजक लिखना बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको उसके अभिकारक में के लगा करके दर बराबर लिख देना है, तो वही हमारा क्या हो जाएगा, वेग व्यंजक या वेग नियम या वेग समीकरण हो जाएगा। अब यहाँ पर चलिए जो वेग स्थिरांक है, ये वेग स्थिरांक को हम लोग समझते हैं बढ़िया से कि वेग स्थिरांक क्या है। तो यहाँ पर देखिए वेग स्थिरांक Rate Constant, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वेग स्थिरांक या Rate Constant. तो यहाँ पर देखिए वेग स्थिरांक क्या है, वेग स्थिरांक अभिक्रिया वेग तथा अभिकारकों के सांद्रणों के बीच का समानुपाती स्थिरांक है। यानी वेग स्थिरांक जो है अभिक्रिया वेग तथा अभिकारकों के सांद्रणों के बीच का समानुपाती स्थिरांक जो होता है उसी समानुपाती स्थिरांक को हम लोग वेग स्थिरांक कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए वेग बराबर के, यहाँ ए एम, ए एम पावर में ये ए, ए एम होगा और बी एन एन भी हमारा कहाँ होगा, पावर में होगा, जहाँ के हमारा क्या है, वेग स्थिरांक है। तो वेग स्थिरांक को हम लोग के से सूचित करते हैं, तो के बराबर हमारा वेग स्थिरांक होता है, इसी चीज़ को वेग स्थिरांक कहते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ नोट में देखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। जैसे यहाँ पर देखिए, जब प्रत्येक अभिकारक का सांद्रण इकाई लिया जाए तब अभिक्रिया का, तब अभिक्रिया के वेग को वेग स्थिरांक कहते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। जब प्रत्येक अभिकारक, जितने भी अभिकारक है सभी अभिकारक के सांद्रण को अगर इकाई ले लिया जाए, क्या ले लिया जाए, इकाई ले लिया जाए, तब अभिक्रिया का जो वेग है वह वेग स्थिरांक हो जाता है। अर्थात जब अभि, जब जितने भी सारे अभिकारक हैं सभी अभिकारक के सांद्रण अगर इकाई ले लिया जाए तब अभिक्रिया का जो वेग है वह वेग स्थिरांक कहलाता है। तो चलिए देखते हैं कैसे। यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर ए बराबर बी बराबर हम एक मोल प्रति लीटर ले लेते हैं, जहाँ ए और बी हमारा अभिकारक है। जैसे यहाँ पर देखिए ए और बी अभिकारक है हमारा, तो इस ए और बी के बराबर हम ले लेते हैं एक मोल प्रति लीटर, अर्थात इकाई मान लेते हैं।
सांद्रण को मोल प्रति लीटर में हम लोग मापते हैं तो एक मोल प्रति लीटर ले लेते हैं। तो यहाँ पे ए का भी मान एक रखाएगा और बी का भी मान एक रखाएगा। तो यहाँ पे जब मान रखेंगे तो वेग या दर बराबर हमारा क्या हो जाएगा, के गुने एक बराबर एक, क्योंकि ए का भी मान हो गया एक और बी का भी मान हो गया एक, तो वेग या दर बराबर के गुने एक गुने एक हो जाएगा। तो यहाँ पे वेग या दर किसके बराबर हो गया, के के बराबर हो गया। वेग या दर जो है, जो हमारा अभिक्रिया का वेग है वह अभिक्रिया के वेग के के बराबर हो गया, जहाँ हमारा के क्या है, के हमारा वेग स्थिरांक है। तो इस चीज़ को समझे, ध्यान में रखें। जब अभिक्रिया में अभिकारक का सांद्रण अगर एक मोल प्रति लीटर हो, अर्थात इकाई ले लिया जाए, तब वहाँ पर जो हमारा अभिक्रिया वेग होगा वह अभिक्रिया वेग वेग स्थिरांक के बराबर हो जाएगा। वह अभिक्रिया वेग किसके बराबर हो जाएगा, वेग स्थिरांक के के बराबर हो जाता है। तो ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे ध्यान दे के समझ लेना है इसको। अब चलिए अब आगे देखते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे है वेग स्थिरांक के जो है, तो वेग स्थिरांक के का महत्व या विशेषता क्या है। जो हमारा वेग स्थिरांक के है तो के का महत्व क्या होता है या इसकी विशेषता क्या है, तो चलिए देखते हैं इसकी विशेषता को। सबसे फर्स्ट में विभिन्न अभिक्रियाओं के लिए के का मान भिन्न भिन्न होता है, अर्थात जितने भी सारे अभिक्रिया होती है सभी अभिक्रिया में जो के का मान होता है वह अलग अलग होता है। ये नहीं कि यहाँ पे ये स्थिरांक है तो सभी अभिक्रिया के लिए के का मान एक ही होगा, वैसा नहीं है। यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात है कि विभिन्न अभिक्रिया के लिए जो के का मान होता है वह भिन्न भिन्न होता है, अर्थात के कहे तो वेग स्थिरांक का मान सभी अभिक्रिया के लिए अलग अलग होता है। उसके बाद यहाँ पर दो में के का मान उच्च, के का उच्च मान तीव्र अभिक्रिया अर्थात फास्ट रिएक्शन तथा निम्न मान मंद अभिक्रिया अर्थात स्लो रिएक्शन को प्रदर्शित करता है। अगर किसी अभिक्रिया में के का अगर उच्च मान आ गया, अगर ज़्यादा मान आ गया, तो वह अभिक्रिया जो है फास्ट फास्ट होगा, तीव्र अभिक्रिया होगा। अगर किसी अभिक्रिया में के का मान अगर निम्न आ गया तो वह अभिक्रिया मंद अभिक्रिया अर्थात स्लो रिएक्शन होगा। तो ये चीज़ भी ध्यान देने वाली बात है। अब यहाँ पर देखिए, यह निम्न, यह नियत ताप, यह नियत ताप प्रत्येक अभिक्रिया के लिए यह नियत ताप पर होना चाहिए। यह नियत ताप पर प्रत्येक अभिक्रिया के लिए के का मान नियत रहता है। तो यह जो होता है वेग स्थिरांक जो होता है, नियत ताप पर जितने भी सारे अभिक्रिया है सभी अभिक्रिया के लिए के का मान नियत रहता है। नियत ताप कहने का मतलब हो गया कि ताप बदलना नहीं चाहिए, जितना ताप है उतना ही ताप रखेंगे तो जितने भी सारे अभिक्रिया होगा सभी अभिक्रिया के लिए के का मान हमारा बराबर रहेगा, समान रहेगा, बदलेगा नहीं। अब यहाँ पर देखिए चार नंबर में किसी अभिक्रिया के लिए के का मान सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। तो किसी भी अभिक्रिया के लिए के का जो मान है वह सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन ताप पर निर्भर करता है। तो वेग स्थिरांक का जो मान है वह अभिक्रिया में अभिकारक या अभिकारक के जो सांद्रण होता है उसके ऊपर निर्भर नहीं करता है, वह अभिक्रिया का जो ताप होता है उस ताप के ऊपर निर्भर करता है, उस ताप के ऊपर निर्भर करता है। अगर ताप बढ़ाएंगे तो अभिक्रिया का वेग घट बढ़ सकता है। उसके साथ साथ हमारा क्या होगा, वेग स्थिरांक के मान में भी चेंजिंग आ जाएगा। तो यहाँ पे किसी अभिक्रिया के लिए के का मान जो है वह सांद्रण के ऊपर डिपेंड नहीं होता। आप सांद्रण ज़्यादा लीजिए या कम लीजिए, उसे उसको उससे जो है वेग स्थिरांक के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर आप टेम्परेचर घटा बढ़ा रहे हैं तो के के मान पर प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि यह के जो होता है यह ताप के ऊपर निर्भर होता है, यह सांद्रण के ऊपर निर्भर नहीं होता है। तो चलिए अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग अभिक्रिया की दर और अभिक्रिया वेग स्थिरांक में अंतर क्या है। हम लोग देख लिए, अभिक्रिया दर भी पढ़ लिए और अभिक्रिया वेग स्थिरांक भी पढ़ लिए कि अभिक्रिया वेग स्थिरांक क्या है। तो अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि अभिक्रिया दर और अभिक्रिया वेग स्थिरांक है, इन दोनों में अंतर क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले एक तरफ हम लोग हेडिंग लगाएंगे अभिक्रिया के दर और दूसरे तरफ हेडिंग लगाएंगे अभिक्रिया वेग स्थिरांक के। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अभिक्रिया की दर। तो यहाँ पर देखिए, प्रति एकांक समय में प्रति एकांक समय में उत्पाद तथा अभिकारक के सांद्रण परिवर्तन की दर को अभिक्रिया वेग कहते हैं। फर्स्ट में हो गया। सेकेंड में यह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है। जो अभिक्रिया की दर है यह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है, यह अभिकारकों की सांद्रण पर निर्भर करता है। तीन में इसकी इकाई मोल प्रति लीटर समय होता है, मोल प्रति लीटर टाइम, टाइम है तो टाइम में सेकेंड हो सकता है, मिनट हो सकता है, आवर हो सकता है। तो ये अभिक्रिया की दर का इकाई होती है। अब यहाँ पे अभिक्रिया वेग में देखते हैं, तो अभिक्रिया वेग क्या है, यह अभिक्रिया का वेग होता है। अभिक्रिया वेग स्थिरांक क्या है, यह अभिक्रिया वेग होता है। कब, जबकि सभी अभिकारकों का सांद्रण एक मोल प्रति लीटर होता है। जब सभी अभिकारकों का, ये चीज़ हम लोग अभी देखे हैं, जब सभी अभिकारकों का सांद्रण एक मोल प्रति लीटर ले लेंगे तो अभिक्रिया का वेग अभिक्रिया वेग स्थिरांक अर्थात के के बराबर हो जाता है। तो अभिक्रिया वेग स्थिरांक क्या है, यह एक अभिक्रिया का वेग है, जबकि सभी अभिकारकों का सांद्रण एक मोल प्रति लीटर होता है, तभी यह तभी यह संभव है कि अभिक्रिया का वेग वेग स्थिरांक के बराबर होगा।
दूसरा देखते हैं, यह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। यहाँ पर देखिए अभिक्रिया दर में क्या लिखा गया है, यहाँ पे अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर करता है ये, जबकि अभिक्रिया वेग स्थिरांक यह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। और जस्ट हम लोग अभी पीछे देखें कि यह अभिकारकों के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन यह ताप पर निर्भर करता है। अभिक्रिया वेग स्थिरांक है जो कौन चीज़ के ऊपर निर्भर करता है, ताप पर निर्भर करता है। अब यहाँ पे देखिए इसकी इकाई अभिक्रिया की कोटि पर निर्भर करता है। यहाँ पर देखिए इसकी इकाई मोल प्रति लीटर प्रति समय होता है, जबकि यहाँ पर इसकी इकाई है, इसकी इकाई जो है वह अभिक्रिया की कोटि पर निर्भर करता है। अब यहाँ पे अभिक्रिया की कोटि क्या है तो हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि अभिक्रिया की कोटि क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है। तो यहाँ पर जान जाएंगे कि अभिक्रिया की कोटि क्या है, उसके अनुसार से अभिक्रिया वेग स्थिरांक का इकाई क्या होगा वो चीज़ हमको पता चल जाएगा। तो अभिक्रिया की कोटि को समझने के लिए यहाँ पर जो अभिक्रिया की कोटि है, तो अभिक्रिया की कोटि को समझने के लिए अगर आपको अवकलज, डिफरेंशिएशन और इंटीग्रल समाकलन अगर आपको आता है तो यहाँ पर अभिक्रिया की कोटि आपको समझ में आएगा, क्योंकि जब अभिक्रिया की कोटि होगा तो अभिक्रिया की कोटि में first order reaction, zero order reaction, ये सब सारे चीज़ें, तो उसमें आपको इंटीग्रल समाकलन की आवश्यकता पड़ेगी। तो समाकलन की आवश्यकता पड़ेगी। तो अगर आपको समाकलन नहीं आता है, समझ में नहीं आता है, तो उसका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं कि समाकलन, समाकलन कैसे बनता है और D Y by D X कैसे निकाला जाता है। ज़्यादातर करके बायो वाले जो स्टूडेंट होंगे वो इस चीज़ को समझ लेंगे, क्योंकि जो मैथ वाले हैं तो मैथ वाले को तो कैलकुलस आता ही है, अगर उनको भी अगर नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप भी जा कर के वहाँ से देख सकते हैं। तो अगला जो वीडियो होगा वो होगा हमारा अभिक्रिया की कोटि, और अभिक्रिया की कोटि में कोटि को समझने के लिए आपको डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रल आना चाहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करेंगे अभिक्रिया की कोटि। तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।